Hi friend, this is Mahesh here and again welcome back to the analysis video. Friends, हम लोग कल के लिए एनालिसिस करेंगे 28 फेब that is Tuesday, और कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले चलते हैं चार्ट के ऊपर। डेली टाइम फ्रेम पे आप निफ्टी में देखोगे तो जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि यहाँ पे एक डिमांड जोन है, तो एग्जैक्टली मार्केट जब इस लेवल पे आया थोड़ा सा नीचे डाउन साइड गया क्योंकि निफ्टी में काफी थोड़ी निगेटिविटी थी, उस वजह से 17,300 तक निफ्टी लो लगाया और उसके बाद में यहाँ पे बाइंग हुई। पहले बार आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर 17,300 के आसपास बाइंग की गई और मार्केट को फिर से 17,390 टू 400 तक लेके गए। अब यहाँ पे आप देखोगे तो कैंडल का जो स्ट्रक्चर है वो अभी भी बेरिश है, नेगेटिव बना हुआ है, बट जो क्लोजिंग है वो इंटरमीडिएट है। कहीं ना कहीं ये हैमर कैंडल दिखाई देगी आपको। हैमर कैंडल के हाई के ऊपर अगर मार्केट जाने लगेगा, निफ्टी अगर 17,445 के ऊपर निकलता है तो ऑब्वियसली यहाँ पे हम लोगों को बाइंग प्रेशर दिखेगा और मार्केट ऊपर तक जाने की कोशिश करेगा। ऊपर के जो लेवल्स है as per the daily time frame हम लोगों को 17,516 और 536 ये आ रहे हैं, लेकिन इसके ऊपर ये ओपन कहाँ होता है और किस तरीके से क्लोज करता है वो हमें इंट्राडे पे देखना पड़ेगा। अगर ये साइडवेज ओपन हो जाता है और कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर स्टार्ट हो जाता है मार्केट में, तो अगेन मार्केट को नीचे ड्रैग डाउन किया जा सकता है। अगेन ये 17,353 और 300 के लेवल के पास आने की कोशिश करेगा। कंपैरेटिवली आप बैंक निफ्टी को देखोगे तो बैंक निफ्टी में पॉजिटिव कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और जहां पे बैंक निफ्टी ओपन हुआ थोड़ा सा निगेटिव गया, बट फर्स्ट 15 में ही बैंक निफ्टी ने गेन कर लिया और उसके बाद में एक अच्छा रिजेक्शन लेते हुए बैंक निफ्टी नीचे से ऊपर आने के बाद फिर दिन भर पॉजिटिव रहा और आखिरी एंड में उसने लास्ट 15 मिनट पे डे का हाई बनाया और क्लोजिंग काफी अच्छी है। बट स्टिल ये जो कल के दिन का हाई था इसके ऊपर ये कभी क्लोज नहीं कर पाया। तो देखना पड़ेगा कि बैंक निफ्टी और निफ्टी कहाँ पे ओपन होते हैं और ओपन होने के बाद किस तरह से परफॉर्म करते हैं। तो हमें इंट्राडे के लेवल देखने पड़ेंगे। उसके पहले हम लोग थोड़ा सा ऑप्शन चेन को देख लेते हैं। ऑप्शन चेन में आप चले जाओगे तो ऑप्शन चेन में एक चीज आपको क्लियर दिखेगी कि 17,400 स्ट्राइक प्राइस को आप सिलेक्ट करते हो तो 17,400 के आसपास 75 लाख का ओआई है कॉल साइड में एंड 63 लाख का ओआई है पुट साइड में, ठीक है। और 17,450 जो एटीएम बता रहा है यहाँ पे आपका ओआई जो दिखेगा 23 लाख का कॉल साइड में एंड पुट साइड में 7,37,000। तो कहीं ना कहीं इतनी क्लैरिटी हम लोगों को यहाँ पे मिलना मुश्किल है अभी ओपन इंटरेस्ट से। बट एक चीज क्लियर है, आज के डेट में अगर कॉल साइड में आप देखोगे तो जितनी भी स्ट्राइक प्राइस है वो आप लोगों को निगेटिव दिखेगी क्योंकि मार्केट में सेलिंग प्रेशर था ही निफ्टी में। एंड अगर आप पुट साइड में देखते हो तो पुट साइड में जो इन the money puts है वहां पे थोड़ा सा गेन दिखाई दे रहा है, अदरवाइज वहां पे भी कोई खास बात नहीं हुई क्योंकि एंड में जो मार्केट में अपसाइड के मूवमेंट आया उस वजह से जितना भी गेन इसमें था ओटीएम पुट्स में वो चला गया। तो as per the analysis even volume भी आप देखते हो तो लगभग ऑलमोस्ट दोनों साइड में सेम ही है। तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट साइडवेज ओपन होता है तो किस तरह मूवमेंट होने वाली है वो हमें थोड़ा सा सावधानी से देखना पड़ेगा और उस तरह से ट्रेड करना पड़ेगा। ओआई की बात करते हैं तो 17,600 पे हाईएस्ट ओआई है कॉल साइड में। कहीं ना कहीं मार्केट का जो रेजिस्टेंस है वो 17,600 हमें एज ऑफ now.
ओआई से दिखाई दे रहा है। पुट साइड में अभी भी वो 17,000 के तरफ ही है। तो देखते हैं कि किस तरह से कल पोजीशन बिल्ड होती है और कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है तो मार्केट में कहीं ना कहीं एंड में थोड़ा सा साइडवेज होने के चांसेस भी हो सकते हैं।
अगर आप देखोगे
देखोगे 17,400 का जो पुट है वो 70 रुपीज के आसपास है और 17,450 का कॉल जो है 75 रुपीज पे है। तो ये जो दो स्ट्राइक प्राइस है आप इसके ऊपर ध्यान दे सकते हो कल के डेट में किस तरीके से मूवमेंट होती है। बाकी चीजें मैं आप लोगों को Telegram पे अपडेट करने की कोशिश करूंगा। निफ्टी में अगर आप देखोगे तो ये इंट्राडे की लेवल्स हमारी बन रही है। ऑब्वियसली अगर हम लोगों को पॉजिटिविटी चाहिए तो मार्केट यहाँ पे साइडवेज ओपन होके अगर इस लेवल के तरफ चला जाता है, ये जो लेवल्स बन के आ रही है मैं आप लोगों को बताता हूँ 17,415 टू 416, और इसके बाद में ये जो लेवल्स है, जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है, यहाँ पे अगर पॉजिटिविटी हम लोगों को मार्केट में मिलती है, हायर लोज का कंटिन्यू फॉर्मेशन होता है या नीचे से रिजेक्शन आता है, तो फिर इस केस में हम लोग पॉजिटिव जा सकते हैं। ऊपर के लेवल 17,490 और 521 ये आएगा। Basically this can be a work as a resistance, intraday resistance for tomorrow. अगर इसके ऊपर क्लोज कर देता है तो फिर मार्केट में और ऊपर की तरफ मूवमेंट हो सकती है, बट एज ऑफ नाउ थोड़ा मुश्किल लग रहा है। तो ये रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं कल काम कर लेगा। अगर यहाँ पे कोई निगेटिविटी दिखती है और ओआई में भी आप लोगों को उस तरह से इंटरप्रिटेशन दिखता है तो आप यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन बना सकते हो। नाउ अगर यहाँ पे निफ्टी गैप अप कर देता है तो गैप अप करने का थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अगर निगेटिविटी आती है तो वेल एंड गुड है, हम लोगों को एक सेल साइड का अच्छा ट्रेड मिल सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे पॉजिटिविटी क्रिएट हो जाती है और अच्छी कैंडल बन जाती है तो फिर हम लोगों को फर्दर ऊपर के टारगेट ही देखने पड़ेंगे। अगर मार्केट साइडवेज ओपन होते हुए थोड़ा सा निगेटिव बन जाता है तो फिर सेलिंग प्रेशर मार्केट को कहीं ना कहीं 17,330 के तरफ और ये 17,300 की तरफ लाने की कोशिश करेगा। फर्दर ब्रेकडाउन ऑफ 17,300 लेवल हमें 17,260 तक लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो 17,260 and 226 these are the basically support levels. अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और नीचे आता है तो मार्केट में यहां से भी सपोर्ट उठाने की चांसेस है, तो कहीं ना कहीं इस लेवल को भी हम लोग अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे। तो basically these are the intraday levels and how we can trade on the Nifty on the levels.
अगर आप बैंक।
Bank Nifty को देखते हो तो बैंक निफ्टी में काफी पॉजिटिव डे रहा है। अब जैसे मैंने आपको कहा कि हैमर कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद में हल्का सा नीचे आया और फिर कंटिन्यू पॉजिटिव बैंक निफ्टी रहा है। तो पहले कैंडल में डे लो बना और नेक्स्ट आखिरी कैंडल में डे हाई बना। अगर मार्केट को पॉजिटिव बनना है तो मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ ओपन होते हुए इस ट्रेंड लाइन का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, यूज कर सकते हो। अगर मार्केट यहाँ ओपन होते इस ट्रेंड लाइन और इस लेवल को 40,226 यहाँ से सपोर्ट लेता है तो हम लोग पॉजिटिव जा सकते हैं। ऊपर के लेवल जो है 40,526 और ऊपर के लेवल 40,527 एंड 659 ये एरिया रहेगा। अगर यहाँ से निगेटिविटी बन जाती है तो हम लोगों को नीचे 40,226 यहाँ पे देखो मल्टीपल्स सपोर्ट आप लोगों को बैंक निफ्टी में दिखेंगे, तो थोड़ा सा संभल के ट्रेड कीजिएगा, स्टॉप लॉस को इंटैक्ट रखिएगा।
अगर वो नीचे आता है तो 39,879 के लेवल हम लोगों को दिख सकते हैं। बट बैंक निफ्टी को चार्ट को देखते हुए थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, तो देखते हैं किस तरह से निफ्टी और बैंक निफ्टी ओपन होता है और ये लेवल्स आप मार्क कर सकते हो। All these levels are very important. So friend, this is all about the Nifty and bank Nifty levels. अगर आपको फिन निफ्टी में ट्रेड करना है ड्यू टू द एक्सपायरी, तो फिन निफ्टी के लेवल्स मैं आप लोगों को कल Telegram चैनल पे मॉर्निंग पे प्रोवाइड कर दूंगा। अगर हो सके तो मैं बिफोर मार्केट ओपनिंग वो लेवल्स दे दूंगा, तो आप फिन निफ्टी में भी ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि कल एक्सपायरी का डे है। तो आप जो भी ऑप्शन सेलर है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिल सकती है पुट सेल करते हुए। बट जो लेवल्स है और उसका छोटा सा एनालिसिस मैं वहां पे कल आपको Telegram पे दे दूंगा जैसे ही पॉसिबल होता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।